Hello, good morning friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ मैं आज कोई ब्लॉग नहीं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। मैं शेयर कर रही हूँ ना कि वाशिंग मशीन को मतलब मिनटों में कैसे मतलब आप लोग क्लीन कर सकते हैं, और मैं ऐसे ही क्लीन करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को फुल वॉच देख करिएगा, पूरा देखिएगा, तभी समझ में आएगा। और कितना भी गंदा से गंदा मशीन हो ना तो एकदम से क्लीन हो जाता है कुछ ही मिनटों में। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो स्किप मत कीजिएगा, फुल देखिएगा, पूरा देखिएगा वीडियो। तो चलिए मशीन को मतलब अब क्लीन करते हैं। तो ये देखिए मेरा मशीन है, ये मतलब गंदा है, कितना भी इसको पोंछो कपड़े से ना तो फिर बाद में ना ये सफ़ेद सफ़ेद ऐसे निकल जम जाता है। और ये जो नीचे देख रहे हैं ये भी जो पानी गिरता है ना बाथरूम में तो वो ऐसे ना पत्थर के जैसे ना एकदम से जम जाता है, अजीब सफ़ेद सफ़ेद। तो वो कितना भी आप उसको पोंछेंगे ना तो बाद में फिर पानी रहता है पोंछेंगे फिर वैसे बाद में हो जाता है। तो यहाँ देखिए पानी पड़ा है तो ऐसे दिख रहा है, लेकिन अभी अभी जब ये सूखेगा तो ऐसे हो जाता है। तो मेरा मशीन ऐसे नहीं रहता था जब मैं बाहर रखती थी, लेकिन जब जब से बाथरूम में रखने लगी हूँ तो कितना भी मैं सुबह अगर जैसे कपड़ा धुल के पोंछ देती हूँ तो फिर दिन भर पानी कुछ ना कुछ काम रहता है तो बाथरूम में गिरता ही रहता है, तो ऐसे हो जाता है, छींटे पड़ते हैं तो नीचे। तो चलिए अब इसको क्लीन करते हैं और मैं कैसे क्लीन करती हूँ आप लोग देखिएगा। और बस कुछ ही मिनट में एकदम से ना क्लीन हो जाता है, बिल, बिल्कुल भी कोई भी मेहनत नहीं है, मतलब कुछ भी नहीं लगने वाला है ज़्यादा कुछ। तो चलिए, और यहाँ देखिए मैं यहाँ, यहाँ ना हार्पिक से क्लीन करती हूँ और मतलब बिल्कुल ही क्लीन हो जाता है। अभी आप लोग खुद देख लीजिएगा। और ये अभी मतलब नई हार्पिक लाई थी, खुला नहीं है, तो इसी से मैं क्लीन करती हूँ। जब भी मतलब वैसे तो जब बाहर रखती थी तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन एक बार और मैंने ना साल डेढ़ साल तक बाथरूम में ही रखी थी तो ऐसे हो जाता था, तो इसी से मैं साफ़ की थी। और ये देखिए ये जो स्कॉच ब्राइट होता है ना तो उस पर थोड़ी सी हार्पिक मैंने ले ली है और ऐसे लेके और थोड़ी थोड़ी करके मतलब पूरे मशीन पे लगा के इसको पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे, पाँच मिनट के लिए। और उसके बाद से मैंने ना ग्लव्स पहन लिए थे क्योंकि हार्पिक है तो नुकसान भी करता है हाथ के लिए, लेकिन हो नहीं पा रहा था अच्छे से इससे, तो फिर मैंने निकाल दी थी बाद में। और यहाँ देखिए पहले मैंने ऐसे इसमें लगा लगा के पूरे मशीन पे लगा दूँगी पूरा चारों तरफ, मतलब जहाँ जहाँ, और एकदम सफ़ेद सफ़ेद जम गए थे पत्थर जैसे। और अभी आप लोग देखिएगा वो एकदम से ना क्लीन हो जाएगा, पाँच मिनट सिर्फ आप लोग लगा के छोड़ दीजिए तो। और यहाँ ना पूरा चारों तरफ मैं लगा लूँगी। और ये देखिए कैसे जम गया है, तो ऐसे हो जाता है पानी जब पड़ता है तो उस वजह से, तो वो भी सब क्लीन हो जाएगा। अभी आप लोग देखिएगा। और यहाँ ना जिसे सूख जा रहा था, बाहर मैं बालकनी में कर रही थी तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और हार्पिक जो लगा रही थी उसको अच्छे से चारों तरफ मतलब मिला दूँगी, फैला दूँगी। और उसके बाद से ना पाँच मिनट के लिए मैं छोड़ देती हूँ। और यहाँ देखिए पाँच मिनट के बाद फिर मैं यहाँ पे ना इसको अच्छे से मतलब उसी से स्कॉच ब्राइट जो है उसी से अच्छे से मतलब इसको धुल लूँगी, मतलब घिस दूँगी, तो सारा जितना भी गंदगी होता है ना बिल्कुल एकदम ही क्लीन हो जाता है। अभी आप लोग देखिएगा खुद। तो यहाँ देखिए यहाँ चारों तरफ मैं ऐसे ही मतलब क्लीन कर दूँगी। और मेरा ना ऐसे ही मतलब घिस के मैंने साफ़ कर लिया है और अब इसको अच्छे से धुल दे रही हूँ। और बाथरूम में मैं इसलिए नहीं धुली हूँ ना क्योंकि बाथरूम थोड़ा छोटा पड़ जाता है तो फिर टाइपॉड भी नहीं लग पाता और अच्छे से हो भी नहीं पाता, तो इसीलिए मैंने यहाँ ना बालकनी में ला के धुली हूँ मशीन को।
तो चलिए अब इसको अच्छे से धुल लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। और यहाँ देखिए धुलने के बाद ना फिर मैं मशीन को अंदर लेके चली आई थी और यहाँ ना कपड़े से अच्छे से इसको पोंछ दूँगी, पानी जितना भी मैं सुखा देती हूँ। और आप लोग खुद देख सकते हैं ना कितना अच्छे से क्लीन हो गया है, एकदम लाइट आ गया है और बहुत अच्छे से मतलब क्लीन हो जाता है उससे। और वैसे हमेशा ऐसे ही मेरा मशीन रहता था, आप लोगों ने देखा भी होगा जब मैं फ्रिज के बगल में रखती थी, लेकिन जब से मैं मतलब वहाँ बाथरूम में रखती हूँ ना तो पानी के छींटे की वजह से ऐसे हो गया था और पोंछने से कोई फ़ायदा भी नहीं होता था। जब मैं कपड़ा धुलती हूँ तो पोंछ देती हूँ, लेकिन फिर वैसे ही हो जाता है। तो चलिए अब इसको अच्छे से पोंछ लेती हूँ। फिर देखिए आप लोग कितना अच्छे से क्लीन हो गया है। तो प्लीज़ आप लोग बताइएगा कैसा लगा मेरे वीडियो, और अगर अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो भी मेरे चैनल पे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए अगर मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो। और यहाँ देखिए कितनी अच्छे से क्लीन हो गई है ना, जो भी वाइट वाइट जमा था वो सब निकल गया है, सब अच्छे से क्लीन हो गया है। और आप लोग देख सकते हैं कितनी मतलब लाइट आ गई है मतलब इसमें washing machine में। और अब मैं इसको ना कवर मतलब सिल दूँगी तो फिर इसको मैं ढक के रखूँगी, तब उतना मतलब नहीं गंदा होगा। और मैं बाथरूम में इसलिए रखने लगी हूँ ना क्योंकि मैं हाथ से कपड़े जल्दी नहीं धुलती हूँ, क्योंकि मेरे इसी दाहिने हाथ में ना अगर मैं सरफ साबुन छूती हूँ तो एलर्जी हो जाता है, कट जाता है हाथ, तो मुझे दिक्कत होती है बहुत। तो इसलिए मैं ना ज़्यादातर मतलब मशीन में ही धुलती हूँ। वैसे कभी रहा तो ग्लव्स मैंने रखा हुआ है तो उसको लगा के छोटे मोटे कपड़े मैं धुल लेती हूँ, ग्लव्स लगा के धुला भी नहीं जाता है अच्छे से, तो इसीलिए मैंने ना मतलब बाथरूम में ही रख दिया है मशीन। और गर्मियों में कपड़े ज़्यादा कुछ हो भी जाते हैं, लोग कहते हैं ठंडी में होते हैं, ठंडी में तो खैर बच्चे हैं तो एक दिन गैप करके भी नहाते हैं तो फिर दो दिन बाद कपड़े धुलिए तो ऐसे होता है, लेकिन गर्मी में तो डेली डेली धुलना ही पड़ता है। और दो तीन बार गर्मी रहती है तो नहाना भी पड़ जाता है इस वजह से। तो ये देखिए कितना क्लीन हो गया है। तो चलिए बताइएगा मेरी वीडियो कैसी लगी, तो फिर मैं आप लोगों से कल मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। तो बाय, thank.